Hello lords and ladies, welcome back to pop culture Pandit. तो house of dragon season two के एपिसोड फोर में एलिस रिवर्स ने daemon targaryen को ब्लड रेड कलर का दिखने वाला पेस्ट का जूस पिलाया और उसके बाद में डेमन वापस से कुछ अजीब से नशे में चला गया और उसे लेना के वगैरह विजन्स दिखने लगे। तो आखिर वो जो लाल कलर का जूस एलिस रिवर्स ने डेमन को पिलाया वो आखिर क्या था और कैसे house of the dragon के daemon targaryen की story directly Game of Thrones के ब्रैन स्टार्क से जुड़ी हो सकती है, वो सब जानिए इस वीडियो में, जिसमें कोई भी house of the dragon के फ्यूचर स्पॉयलर्स नहीं। This is just a fun theory video.
Hodor? Hodor.
तो दोस्तों एज I said, जो एलिस रिवर्स ने daemon targaryen को हैरेनहेल में दिया था वो एक्चुअली weirwood tree का पेस्ट होता है जिससे जूस निकलता है एंड वही चीज एलिस ने वहां पे डेमन को पिलाई एंड ये चीज बहुत ही अलग अलग पॉसिबिलिटीज को ओपन करती है। तो आगे जाने के पहले ही मैं यहाँ पे Disclaimer दे दूं कि Game of Thrones के शो में हमने जो भी वाहियात नॉनसेंस चीजें ब्रैन स्टार्क को लेके देखी थी उन सभी चीजों को प्लीज फॉरगेट, क्योंकि यहां पर हम जिस ब्रैन स्टार्क की बात कर रहे हैं that is book का Bran Stark, we are sticking to the book story of Bran. तो song of ice and fire series के फिफ्थ बुक और डांस ऑफ द ड्रैगन्स में ब्रैन स्टार्क एक जगह पे ब्लड रेवन के साथ में ट्रेनिंग करता होता है एंड इसी फिफ्थ बुक में हमें वेयरवुड के पोशन के बारे में पता चला जिसे house of the dragon के शो में डेमन ने पिया। तो जैसे मैंने कहा, इस फिफ्थ बुक में ब्रैन स्टार्क अभी भी ब्लड रेवन के साथ में बियॉन्ड द वॉल होता है और वहीं पे उसके साथ में कई सारे चिल्ड्रन ऑफ फॉरेस्ट भी होते हैं। यहाँ पर रहते रहते ब्रैन स्टार्क इस समय पर ग्रीन सियर बनने की कोशिश करता रहता है, वो उस मैजिक के रिलेटेड कई सारे चीजें सीखता होता है। तो ग्रीन सियर मतलब क्या होता है वो मैं आपको क्विकली बताता हूँ। तो बेसिकली ग्रीन सियर्स मतलब नॉर्थ के कुछ मैजिकल पावर्स वाले इंसान ही होते हैं। तो हमने वॉर्क्स के बारे में Game of Thrones के शो में भी देखा था। वॉर्क्स को ही स्किन चेंजर कहा जाता है क्योंकि वो अपने शक्तियों के साथ में अलग अलग एनिमल्स में घुस के उन एनिमल्स के बॉडी को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ब्रैन भी एक स्किन चेंजर होता है और ऐसे ही कई सारे अलग अलग स्किन चेंजर्स हमें Game of Thrones के शो में देखने मिले और कुछ तो हमें बुक्स में भी देखने मिलते हैं। Believe it और not, actually Jon Snow भी एक स्किन चेंजर है, वो बुक में स्किन चेंज करता है, वॉर्क करता है, बट वैसी जॉन स्नो की मैजिकल एबिलिटीज टीवी शो में नहीं दिखाई गई थी। तो ऐसी जो ये स्किन चेंजर की जो एबिलिटीज होती है वो कुछ ही स्पेशल लोगों में होती है। ऐसा मान लो कि थाउजेंड्स ऑफ ह्यूमंस में एक स्किन चेंजर होता है और ऐसा स्किन चेंजर होने के लिए तुम्हारे पास थोड़ी ओल्ड गॉड्स की शक्तियां होनी चाहिए। तो ये जो स्किन चेंजर्स होते हैं वैसे हजारों स्किन चेंजर्स में एक बंदा ग्रीन सीयर बनता है। तो एग्जैक्टली वो क्या है? तो ये ग्रीन सीयर मतलब ऐसे रहते हैं जो स्किन चेंज तो कर ही सकते हैं, बट उसी के साथ साथ वो पास्ट और प्रेजेंट में भी देख सकते हैं। ये ग्रीन सीयर खास करके वेयरवुड ट्रीज के जो फेसेस होते हैं उनमें से सब जगह पर क्या शुरू है वो देख सकते हैं। मतलब फॉर एग्जांपल विंटरफेल में बैठा हुआ कोई अगर ग्रीन सीयर है तो वो हैरनहेल में क्या शुरू है वो हैरनहेल के ट्री में से देख पाएगा। वैसे ही जहां पर भी ये वेयरवुड ट्रीज मौजूद होंगे वहां पर क्या शुरू है उन चीजों को ये ग्रीन सीयर अपने मैजिकल शक्तियों के साथ में देख सकते हैं। तो इन्हीं शक्तियों को कंट्रोल करने के लिए, अच्छे से सीखने के लिए ब्रैन स्टार्क ब्लड रेवन के यहाँ पे होता है और उसकी ट्रेनिंग शुरू रहती है। ब्रैन स्टार्क की जो स्किन चेंजिंग की पावरफुल शक्तियां हैं उन्हीं शक्तियों को अलग लेवल पर इंप्रूव किया जा सकता है अगर ब्रैन स्टार्क एक ग्रीन सीयर भी बनता है। तो इसीलिए ब्लड रेवन और लीफ ब्रैन स्टार्क को यहाँ पर ट्रेनिंग दे रहे थे। तो ये जो भी लीफ करके इंपॉर्टेंट चिल्ड्रन ऑफ फॉरेस्ट होती है वो असल में इस समय पर बुक्स में जिंदा होती है, बट शो में उसे आगे चल के मार दिया था। तो fifth book a dance of the dragons में एक सीन हमें ऐसा देखने मिला जिसमें ये लीफ ब्रैन स्टार्क को वेयरवुड ट्रीज का पेस्ट बनाकर उसका जूस बनाकर देती है। उसके मुताबिक अगर ब्रैन को विजन्स देखने हैं, उसे इन शक्तियों को सीखना है, तो Bran Stark must be wed to the weirwood trees. Bran जैसे ही उस पेस्ट को देखता है तो उसे वो पेस्ट बहुत ही गंदा लगा क्योंकि वो एकदम खून जैसा ब्लड शॉट रेड कलर का था और उसमें थोड़ा सा यहाँ वहां पर व्हाइट कलर भी होता है। जैसे ही ब्रैन उस पेस्ट को देखता है तो उसे वो खाने से थोड़ा सा हेजिटेट करता है और यहीं पे आती है बुक्स की एक बहुत ही हॉरिबल theory. तो if you remember Game of Thrones के शो में भी हमने ब्रैन स्टार्क के साथ में दो साथी देखे थे जो हाउस रीड के थे, Jojen Reed and Meera Reed. तो इस हॉरिबल theory के अनुसार जोजेन रीड के मरे हुए डेड बॉडी में से खून निकाला था जिसे वेयरवुड ट्रीज में मिक्स करके यहाँ पर लीफ ब्रैन को खिला रही थी। तो इसी हॉरिबल theory को जोजेन पेस्ट theory भी कहा जाता है, जो अब तक कंफर्म नहीं हुई, बट अगर कंफर्म होती है तो वो विंड्स ऑफ विंटर में होगी। और ऐसे ही ऑलमोस्ट सौ के ऊपर अलग अलग थियरीज है जिसका कंफर्मेशन अब तक मिला नहीं, बट वो कंफर्मेशन अगर मिलेगा तो वो विंड्स ऑफ विंटर में मिलेगा और इसीलिए सभी फैंस उस बुक का इतने सालों से इंतजार कर रहे हैं। तो एनीवेज यहाँ पर अभी एक गौर करने की चीज ये है कि गेम ऑफ थ्रोन्स में हमने क्लियरली देखा कि जोजेन रीड मर गया, But fifth book a dance of the dragons में जोजन रीड मरता नहीं है, बट ऐसा हमें एक हिंट दिया गया है कि maybe Jojen Reed is not alive anymore, क्योंकि जोजन रीड अचानक से कहीं पे तो गायब होता है, he is nowhere to be found. तो we don't know if is dead और अलाइव, बट ऐसा कहा जाता है कि जोजन रीड की ही पेस्ट बनाकर यहाँ पर लीफ ने ब्रैन को खिलाई। तो अभी हम ब्रैन के पास में आते हैं, तो ब्रैन को तो ये सब पता नहीं था कि एग्जैक्टली उस पेस्ट में क्या है, उसे तो यही लगता है कि वो वेयरवुड ट्रीज का ही पेस्ट है जैसे लीफ ने कहा। तो यहाँ पर Bran Blood Raven and Leaf को पूछता है कि ये अगर मैं पीऊंगा तो क्या ये चीज मुझे ग्रीन सियर बनाएगी। He says will this make me a green seer. तो तब यहाँ पर ब्लड रेवन रिप्लाई करता है कि तुम्हारा खून तुम्हें ग्रीन सियर बनाता है, ये खाना तो बस एक जरिया है जिससे तुम्हारी शक्तियां जग जाएगी एंड तुम्हारी शादी इन वेयरवुड ट्रीज के साथ होगी। अब यहाँ पर वेयरवुड ट्रीज के साथ में शादी होना मतलब वो लिटरल कुछ शादी वगैरह नहीं होता। यहाँ पर जब ब्लड रेवन कहता है कि ये paste will wed you to the tree, तो उसका मतलब है कि एक तरह से ब्रैन का कनेक्शन बनेगा उन वेयरवुड ट्रीज के साथ में और उनकी शक्तियों को वो यूज करना सीखेगा। तो यही कुछ चीजें हमें ब्रैन स्टार्क को लेके इस वेयरवुड पेस्ट की देखने मिली। और ऐसी ही एग्जैक्टली जो वेयरवुड पेस्ट होती है वो एलिस रिवर्स हैरनहेल में रहते रहते डेमोन को देती है, जो हमने हाउस ऑफ द ड्रैगन के सीजन टू एपिसोड फोर में देखा। यहाँ पर एलिस डेमोन को बताती है कि तुम इसे पी लेना जिससे तुम्हें थोड़ी अच्छी नींद वगैरह आ सकती है, तुम अच्छे से आराम कर पाओगे।
You'll need your sleep if you're to win this place to your side.
तो ये तो एलिस रिवर्स की थोड़ी सी लॉजिकल लगने वाली बातें रही, बट वो यहाँ पर मैजिक के रिलेटेड भी कुछ चीजों को इंडिकेट करती है। इसी कॉन्वर्सेशन के पहले एलिस ने ये भी कहा था कि हैरनहेल के कैसल को जब बनवाया गया था तभी उसके पहले यहाँ पर वेयरवुड ट्रीज का एक फॉरेस्ट था जिसे काटने के बाद ही हैरनहेल को बनाया गया।
Black hadn't felled the grove of weirwood trees that grew on these lands. With heart trees imbued with the spirits of those who lived long before he came.
तो अगर हम हिडन मैजिक के टर्म्स में अगर देखें तो एलिस यहाँ पर मे भी कहना चाहती है कि तुम इस वेयरवुड ट्रीज के पेस्ट को पी लो और उसी के पीने से तुम हैरनहेल के ओल्ड गॉड्स के मैजिक को अपने साइड में कर पाओगे। यहाँ पर मे बी एलिस रिवर्स डेमन को हैरनहेल की जो मैजिक है हैरनहेल की जो जादुई शक्तियां हैं उनको उसके साइड में किस तरीके से लाया जा सकता है उसमें मदद कर रही है। बट अभी एग्जैक्टली वो कैसे होगा? तो as we saw in the House of the Dragon, हमें एक बड़ा सा वेयरवुड का ट्री हैरनहेल के जस्ट बाहर देखने मिलता है एंड वी कैन अज्यूम कि पूरे वेयरवुड ट्रीज के फॉरेस्ट को काटने के बाद में ये ट्री आखिरी बचा हुआ वेयरवुड ट्री है। तो ये पॉसिबिलिटी स्ट्रांग है कि ये जो अकेला बचा हुआ वेयरवुड ट्री है वो बहुत ही ज्यादा गुस्सा है हैरनहेल पर, और इसी ट्री के शाप के वजह से हैरनहेल में कोई टिक नहीं पाता। तो हमें house of the dragon के शो में स्पेसिफिकली कुछ शॉट्स ऐसे देखने मिले जिसमें weirwood tree के बड़े-बड़े रूट्स हैरनहेल के दीवारों से निकल रहे हैं, ऐसा दिखा। मानो ऐसा कि पूरे हैरनहेल के कैसल में एक तरह से weirwood tree के रूट्स घुस चुके हैं। हम तो ये भी कह सकते हैं कि इस बचे हुए आखिरी weirwood tree ने हैरनहेल के कैसल में हजारों लोगों को मरते हुए भी देखा और उन्हीं का खून इस weirwood tree के रूट्स ने पिया और उसी वजह से ऑलमोस्ट हजारों लोगों की सोल्स, आत्माएं उस ट्री में मौजूद है। तो इसीलिए ये जो भी हैरनहेल के जस्ट बाहर का weirwood tree है वो बहुत ही पावरफुल, कुछ अजीबो गरीब डेंजरस शक्तियों से बना हुआ ट्री है।
She cannot succeed, Alys. Even if I willed it to be so.
अभी इसी ट्री से बना हुआ पोशन यहाँ पर एलिस रिवर्स डेमन को पिलाती है। तो उन्हीं सब चीजों के वजह से daemon targaryen को अलग-अलग चीजें दिखने लगी है और उसको कुछ अलग-अलग वहम होने लगे। तो ये जो भी वहम है उसके रिलेटेड भी हम थियरी ऐसे सोच सकते हैं कि ऐसा मानो कि वो जो weirwood tree है वो एक तरीके से daemon targaryen को टेस्ट कर रहा है, क्योंकि डेमन प्रोबेबली हैरनहेल में आके उस ट्री के साथ में शादी करेगा, मतलब उसके साथ में कनेक्ट करेगा, क्योंकि उसने उस पेस्ट को पिया। हैरनहेल का ये जो भी जादुई शक्ति वाला weirwood tree है वो daemon targaryen को बुरे सपने दिखाता है, उसे हर्ट करने की कोशिश करता है, but it could be just a test for Daemon. पहले इस ट्री ने यंग रेनीरा दिखाई जिसने डेमन के कुछ गलत बिहेवियर के ऊपर कमेंट किया, फिर उस ट्री ने वहीं पर डेड प्रिंस जहेरिस का विजन डेमन को दिखाया। देन वापस हमें रेनीरा देखने मिलती है जो वापस से डेमन के कुछ बर्ताव के ऊपर कमेंट करती है जिससे डेमन हर्ट हो। देन उसके सपनों में डेमन लेना को देखता है। तो इन सब में एक चीज कॉमन है एंड दैट इज जो भी डेमन की सो कॉल्ड वीकनेसेस हो सकती है उन सभी चीजों को अब तक उस ट्री ने दिखाया है, ऐसा कह सकते हैं। अभी मे बी फ्यूचर में डेमन को उसकी फर्स्ट वाइफ रिया रॉयस दिख भी जाए और maybe not, but that's just a theory, let's see what happens. But one thing is sure कि weirwood tree की जो भी जादू है उसका और डेमन का एक अनोखा कनेक्शन हमें देखने मिलेगा और eventually maybe just maybe हमें डेमन और ब्रैन के कुछ कनेक्शन के बारे में अच्छे से आगे जानकारी मिले। लास्ट थियरी ये भी बनती है कि बड़े-बड़े हैरनहेल के टॉवर्स में हमें उस weirwood trees के रूट्स वगैरह देखने मिले, तो maybe ruins of Harrenhal basically एक मैसिव weirwood tree बन चुका है और उसी में अभी डेमन रहने लगा है। तो एग्जैक्टली weirwood trees की जादू, वेयरवुड पेस्ट की जादू यहाँ से आगे कहाँ जाती है वो देखना ही होगा। यूजुअली मैं सिर्फ और सिर्फ स्टोरीज को ही बताता हूँ, बट आज मैंने पहली बार कुछ पॉपुलर थियरीज को एक्सप्लेन करने का सोचा। If you like this then let me know in the comments, do like the video और सपोर्ट करें। बट अगर आपको ऐसे कुछ थियरीज में इतना मजा नहीं आता तो वो भी मुझे बताएं, so that I won't bother making such videos again. तो anyways friends, thanks for watching this video. अगर आपको house of the dragon और बाकी पॉप कल्चर मीडिया पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड बेल आइकॉन पे भी क्लिक करें ताकि आपका कोई वीडियो मिस ना हो। तो thanks again, I will see you all in the next one.